अगर हम इंडिया में हाईएस्ट टैक्स पेयर की बात करें तो हमारे माइंड में सिर्फ बड़े बड़े बिजनेसमैन का ही नाम आता है, पर इंडिया में तो हाईएस्ट Tax कोई और ही भरता है। इंडिया में सबसे ज़्यादा Tax भरते हैं Akshay Kumar. अब सवाल ये आता है कि Akshay Kumar की नेटवर्थ तो इन सारे बिजनेसमैन से कम है। कुछ गजब जानकारी देंगे, इसीलिए इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। देखिए, बिजनेसमैन को जो प्रॉफिट होता है वो उनके शेयर्स से होता है। मान लीजिए मुकेश अंबानी ने इस साल कमाए पचास हज़ार करोड़, पर वो पचास हज़ार करोड़ उनके बैंक में नहीं आए, वो उनको पेपर पर प्रॉफिट हुआ है। किसी पर्टिकुलर इंसान ने उन्हें पचास हज़ार करोड़ नहीं दिए और ना ही ये प्रॉफिट का पैसा उनके बैंक में आया है, और इसे हम कहते हैं अनरियलाइज इनकम। और income tax का लॉ ये कहता है कि जब मुकेश अंबानी इन सारे शेयर्स को बेचेंगे तब उन्हें Tax पे करना पड़ेगा। Akshay Kumar को इसीलिए Tax पे करना पड़ता है क्योंकि उन्हें जो इनकम होती है वो सैलरी के रूप में होती है और उस इनकम को हम कहते हैं रियलाइज इनकम। उन्हें जो पैसे दिए जाते हैं वो उनके बैंक में आते हैं और बैंक से डायरेक्ट Tax कट जाता है। Akshay Kumar एक साल में तीस करोड़ Tax भर देते हैं और इसी के साथ उन्हें हाईएस्ट टैक्स पेयर का सर्टिफिकेट भी मिल चुका है। तो हमें कमेंट में बताइए कि आप Tax पे करते हैं या नहीं।